रायपुर में भगवान गणेश की जिन प्रतिमाओं को लोगों ने 10 दिन तक पूजा की, उनको सरकारी लचर सिस्टम की वजह से अपमान झेलना पड़ गया। सोशल मीडिया पर प्रतिमा विसर्जन के कुछ वीडियो और तस्वीरें सामने आई हैं। नगर निगम की कचरा गाड़ी में भगवान की प्रतिमाओं को लाया गया है। कुछ कर्मचारी विसर्जन कुंड में प्रतिमाओं को फेंक रहे हैं। अब सोशल मीडिया पर नगर निगम की व्यवस्था के साथ-साथ उन आम लोगों पर भी सवाल उठाए जा रहे हैं जिन्होंने प्रतिमाओं को निगम के भरोसे छोड़ दिया। शाम के समय पहले यहां नाराज पार्षद पहुंचे और बाद में महापौर व्यवस्था सुधारने का आश्वासन देते रहे। नाराज लोगों ने महापौर के सामने नारेबाजी भी की। वीडियो और तस्वीरों की पड़ताल करने पर इस बात की पुष्टि हुई कि कुछ लोगों ने इन्हें महादेव घाट पर ही मोबाइल के कैमरे पर रिकॉर्ड किया था। रविवार को शहर के अलग-अलग इलाकों में छोटी प्रतिमाओं को नगर निगम की कचरा गाड़ी में महादेव घाट में बने अस्थायी कुंड में लाया गया। शाम के वक्त एक ट्रक में भी प्रतिमाएं लाई गई, जिन्हें कर्मचारी करीब 10 फीट की दूरी से ट्रक में चढ़कर सीधे नदी में फेंक रहे थे। नगर निगम रायपुर नेता प्रतिपक्ष और भाजपा के पार्षद मृत्युंजय दुबे प्रतिमाओं के अपमान की खबर पाकर सोमवार की शाम महादेव घाट अस्थायी कुंड पहुंचे। पार्षद बेहद नाराज थे। कुछ भाजपा कार्यकर्ता भी यहां पहुंचकर नाराजगी जाहिर करते दिखे। यहां सभी ने नगर निगम के कर्मचारियों से साफ लहजे में कह दिया कि विसर्जन के दौरान प्रतिमा का किसी भी प्रकार से अपमान नहीं होना चाहिए। प्रतिमाओं को असंवेदनशील ढंग से फेंके जाने को लेकर मौके पर तैनात निगम कर्मियों ने पार्षदों से माफी मांगी और भरोसा दिलाया कि इस तरह की घटना दोबारा नहीं होगी। ये बातें भी सामने आई कि कुछ कर्मचारी शराब के नशे में आकर यहां विसर्जन का काम कर रहे थे। फौरन ऐसे कर्मचारियों के खिलाफ कार्यवाही कर उन्हें ड्यूटी से हटाए जाने के निर्देश दिए गए। हंगामे के आसार को देखते हुए पुलिस अफसर भी मौके पर पहुंचे और हालात को काबू में किया।